हेलो एवरीवन आपका एक बार फिर से वैलकम करते हैं आज के हमारे इस नए वीडियो पे तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ डिसकस करने वाला हूँ क्वांट इसमोल के अप फंड डायट प्लान ग्रोथ के बारे में इसमें मैं आपसे डिसकस करूँगा ये जो मुच्छवल फंड इस ने पिछले एक साल, तीन साल, पास साल या फिर एनवल रिटन क्या दिया है आज के रेट में इसका एक एनवी का प्राइस क्या है, ये कितने स्टार्ट रिटिंग मुच्वल फंड है इसमें आप मिनिममम SIP अमांट क्या लगा सकते हैं और इसका फंड साइज क्या है साती साथ मैं आपसे डिसकस करूँगा इसके अंदर कौन-कौन साइज स्टॉक लिस्टेड है और अगर आप इस मुच्वल फंड के अंदर कुछ पैसा जमा किया होते तो पिछले एक साल, तीन साल, पांच साल के अंदर आपको क्या रिटन देखने को मिलता और लास्ट लूब मैं आपसे डिसकस करूँगा कि क्या हमें कौन्ट small cap fund diet plan growth के अंदर investment करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए अगर आपने already invest किया है तो आगे आप अपना SIP और लंसम के साथ क्या करेंगे Quant Small Cap Fund Diet Plan Growth ये एक Equity Mutual Fund है जो कि Small Cap के अंदर आता है और ये काफी High-Rix Mutual Fund है इसने जो पिछले एक साल में रिटन दिया वो 37.75% का रिटन है तीन साल की बात करें तो तीन साल में 26.77% का रिटन है ध्यान देंगे अभी जो भी रिटन मैंने आपके साथ यहाँ पर डिसकस किया ये इनका One Time यानि की Lump Sum का रिटन है अगर आप एक बर में कुछ पैसा इन्वेस्ट करते तो आपको ये रिटन देखने को मिलता अगर आप SIP की थुरों इन्वेस्मेंट करेंगे तो रिटन आपको कुछ और मिल सकता है क्या मिल सकता है ये चीज मैं इसी वीडियो के अंदर आपके साथ डिसकस करूँगा एन्वे के उपर अगर बात करें तो आज के रेट में इसका एक एन्वे का प्राइस है 283 रुपया 49 पैसा रेटिंग की बात करें तो ये 4 इस्टार रेटिंग मुच्वल फंड है इसमें आप मिनिमुम SIP अमाउंट 1000 रुपय लगा सकते हैं और इसका फंड साइज है 26 जा 644 करूर का यानि कि अभी तक want small cap fund के अंदर जो total पैसा लगा हुआ है वो total 26 जा 644 करूर रुपया लगा हुआ है return calculator के ओपर बात करते हैं कि अगर आप इस मुच्वल फंड के अंदर कुछ पैसा जमा करते तो फिर आपको क्या return देखने को मिलता इससे पहले अगर आपने अभी तक आप इस टोक पे अपना account आपन नहीं किया और करना चाते हैं तो इस वीडियो के description में मैंने अपना demate account का referring दिया है अगर आप मेरे reference से अपना account आपन करते हैं तो फिर आपको account आपनिंग या account maintenance का कोई भी चार्ज नहीं देना होगा अगर आप इस मुच्छल पंड के अंदर 5000 प्या पर मन जमा करते हैं तो फिर एक साल में आपका पैसा जमा होता 6000 आपको मिलता 73,944 रुपिया यानि कि एक साल में S.I.P. के थुरू करीब आपको 22% का return देखने को मिलता तीन साल की बात करें तो तीन साल में आपका पैसा जमा होता 1,80,000 आपको मिलता 2,92,220 रुपिया यानि तीन साल में S.I.P. के थुरू आपको 62% का return देखने को मिलता और 5 साल की बात करें तो 5 साल में आपका पैसा जमा होता 3,00,000 आपको मिलता 8,96,219 रुपया यानि 5 साल में S.I.P. के थुरू आपको 190% का रिटन देखने को मिलता अब अगर बात करें कि इस मुचल फंट के अंदर अगर आप एक बार में 1,00,000 रुपय का लम्शम करते तो फिर एक साल में आपका 1,00,000 रुपया 1,37,75प रुपया होता 3 साल में आपका 1,00,000 रुपया 2,00, Steven sympathy रुपया होता और पांस साल में आपका एक लाग रुपिया छे लाग अठासी जार एक आवन रुपिया होता हॉल्डिंग के अगर बात करें तो इसके अंदर जो टोटल स्टॉक लिस्टेड है वो टोटल 77 स्टॉक लिस्टेड है अगर हम इसमें टॉप टेन अवसके सेक्टा आज डिसकस करें तो पहला नम आता है रिलाइंस इंदस्टियल लिमिटेड एनरजी छेत्र जिएो फैनेशयल सर्विस लिमिटेड फैनेश telescopes, एजिस लोजिस्टिक लिमिटेड सर्विस, आधित विला फैशन एंद रिटेल लिमिटेड सर्विस बेकाजी फूड इंटरनेशनल लिमिटेड कंजूमर स्टेप HFCL लिमिटेड कम्यूकेशन पॉली मेडिक्यो लिमिटेड हेल्थ केर संट टीवी नेटवर्क लिमिटेड सर्विस अडानी इंटरप्राइजेस लिमिटेड सर्विस एन अडानी पावर लिमिटेड एनरजी के छेतर में है अगर इसकी हॉल्डिंग एनलाइसिस की बात करें तो एक्विटी पे है 86.9, कैस पे 12.1 और डेफ पे है 0.9% इसकी एक्विटी सेक्टर एक लोकेशन के अगर बात करें तो सर्विस पे है 19.8, हेल्थ केर पे 18.3, अदर 17.5, फाइनलसियल 15.3, एनरजी 13.7, कंजूमर इस्टेप्स 8.6 और केमिकल से 6.8% यानि कि अगर आप क्वांट स्मॉल केप फंड के अंदर अपना पैसा इंवेस्ट करते हैं तो आपका पैसा इन सारी केटेगरी पे डिस्टिब्यूट होकर के लगेगा इनके एडवांस रेशियो के अगर बात करें तो इसका प्राइस टू अर्निंग रेशियो 28.95 और पीवी रेशियो 3.04 अगर आप इस मुचल फंड के अदर अपना पैसा इंवेस्ट करना चाह रहे हैं तो फर्स्ट टाइम मिनिमम लंसम आपको 5000 रप्या करना होगा और अगर आप सेकंड टाइम भी लंसम करना चाहें तो सेकंड टाइम आप 1000 का लंसम कर सकते हैं अगर आप SIP के थूरू इंवेस्मेंट करना चाहते हैं तो आप 1000 से अपना SIP स्टार्ट कर सकते है Return and Ranking के उपर बात करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं Quant Small Cap Fund का Fund Return जो की 1 साल में 37.8, 3 साल में 26.8, 5 साल में 27.1 और Annual है 19.5 का वहीं पर इस कटेगरी के Average Return रहता है यानि कि Equity Small Cap Mutual Fund का Average Return एक साल में 29.8, 3 साल में 28.3 और 5 साल में 30.4 का है तो यहाँ से देखेंगे यह Mutual Fund एक साल, 3 साल या फिर 5 साल हमेशा अपना कैटेगरी Average से ज़्यादा रिटन निकाल करके दिया है अगर आप इनके अंदर Already Invested है इस Mutual Fund के अंदर या फिर करना चाहरे है तो क्या Target ले करके करेंगे ताकि Quant Small Cap Fund से मुझे अच्छा रिटन मिल जाए तो लमसम में जो Target रहेगा वो रहेगा 6 साल का और S.I.P. पे जो Target रहेगा 10 साल का अगर आप इतना टाइम तक Continue इस Mutual Fund के साथ बने रहते हैं तो यह Mutual Fund आपको काफी अच्छा रिटन दे देगा किसी और Mutual Fund में आपको Invest करने की जोरुरत नहीं पड़ेगी अगर इसके आसपस Similar Funds देखे तो इसके आसपस एक अच्छा इससे भी अच्छा Similar Funds है जो की है Invexo India Small Cap Funds डाइट ग्रोथ 4 Star Rating Mutual Fund है एक साल का रिटन है 14.1 तीन साल का 25.7 और इसका फंड साइज है 576 करोर का तो आप Invexo India Small Cap Funds डाइट ग्रोथ को भी आप अपने पॉटफॉलियो पे रख सकते हैं Expense Resio को फ़र बात करें इनका Expense Resio 0.64% का Exit Load की बात करते हैं अगर आप Invest किया पैसा एक साल के अंदर निकालेंगे तो फिर आपको 1% का exit load देना होगा और Sturm Duty की बात करें तो Sturm Duty 0.005% टेक्स इंप्लानेशन की बात करते हैं अगर आप इंबेस्ट क्या पैसा एक साल के अंदर निकालेंगे तो जो भी आपका रिटन होगा उसके आपको 20% का टेक्स पर्मेंट करना पड़ेगा और अगर आप एक साल के बाद इससे अपना पैसा निकालते हैं एक साल में 1,25,000 का रिटन बनता है तो फिर आपको साड़े 12% का टेक्स पर्मेंट करना होगा यानि कि short term capital gain पे आपको 20% टेक्स देना है और long term capital gain पे आपको साड़े 12% का टेक्स पर्मेंट करना है इनकी fund house and investment objects की अगर बात करें तो quant mutual fund total assist पे इंडिया पे नमर 34 पे रेंग करता है इसका total assist अंदर management है 90,625 करोड का quant small cap fund diet plan growth ये एक equity mutual fund है जो कि launch किया गया है quant mutual fund की तरप से उस पर आए अभी इस fund का current fund manager है इस fund का currently assist अंदर management है 90,626 करोड का और latest ने भी है 283 रुप्या 49 पैसा quant small cap fund diet plan growth ये एक काफी high risk mutual fund है इसमें minimum SIP amount 1000 रुप्या का set किया गया है और minimum Lumsum 5000 रुप्या का set किया गया है अगर आप invest किया वा पैसा एक साल के अंदर निकालेंगे तो फिर आपको 1% का exit load देना होगा और इसकी fund benchmark की अगर बात करें तो इसका fund benchmark का nifty small cap 250 total return index तो आज इस वीडियो के अंदर मैंने आपके साथ discuss क्या quant small cap fund के बारे में फिर मिलते हैं हम लोग नेस्ट को इस तरीके का वीडियो की अच्छी जानकारी को लिए